Hello friends, welcome to my channel roof terrace gardening. आज की आधुनिक दुनिया में पेड़ों को बचाना बहुत ही ज़रूरी है, जहां शहरीकरण, औद्योगिकीकरण और ग्लोबल वार्मिंग बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। हम इस तरह से पेड़ों की कटाई नहीं कर सकते क्योंकि इससे हमारा ही नुकसान है। अगर पेड़ ही नहीं बचेंगे तो जिएंगे कैसे? इसलिए हमें कम से कम पेड़ काटना चाहिए और इसे बचाने के लिए इसका बहुत सोच समझ कर उपयोग करना चाहिए। पेड़ों को कैसे बचाएं, इसका बहुत आसान तरीका है। हम जितना पेड़ लगाएंगे उतना ही हम हमारे पर्यावरण को समृद्ध बनाएंगे। मैंने अपने balcony garden के गमले में खाए हुए आम और लीची के बीज को डाल दिया था, जो कुछ दिनों बाद जर्मिनेट होकर पौधा लगाने के लिए तैयार हो गया है। तो इन पौधों को गमले से एक एक करके जड़ सहित निकाल कर बिलासपुर स्थित अपने घर के सामने वाले गार्डन के खाली जगह में लगाएंगे। दोस्तों, बरसात का मौसम है और यहाँ वर्षा भी हो रही है। अभी मौसम को देखते हुए पौधारोपण करने का यह सही समय है। तो चलिए दोस्तों, सभी आम और लीची के पौधों को गमले से निकाल लेते हैं। हमें लोगों को पेड़ों के महत्व के बारे में बताना चाहिए कि वे किस तरह से हमारे जीवन में उपयोगी हैं। पेड़ों के द्वारा हमें ऑक्सीजन मिलती है और हमें फल भी मिलते हैं, जो कि हमारे जीवन के लिए बहुत उपयोगी है। रासायनिक कीटनाशकों व खादों से पेड़ों को बहुत हानि पहुंचती है, इसलिए हमें केवल जैविक ऑर्गेनिक खादों का उपयोग करना चाहिए। इससे मिट्टी की गुणवत्ता बनी रहती है और पेड़ों पर जो फल आएंगे वे भी गुणवत्ता वाले होंगे। हम कैसे भूल जाते हैं कि अगर पेड़ नहीं होगा तो हम भी नहीं होंगे। पेड़ से ही तो पर्यावरण है और पर्यावरण से ही तो जीवन है। पेड़ों को काटने से पृथ्वी के जीवन चक्र में बहुत सारे बदलाव देखने को मिल रहे हैं, जो कि हमारी धरती के लिए अच्छे संकेत नहीं हैं। ग्लोबल वार्मिंग की वजह से बर्फ़ व ग्लेशियर्स पिघलती जा रही हैं और इस कारण से समुद्र के जल स्तर में काफ़ी वृद्धि हुई है। जिस जैव विविधता पर हमें नाज है वे धीरे धीरे बर्बादी की ओर बढ़ रहा है। तो इसलिए हमें पेड़ों को बचाने की ज़रूरत है और ऐसा हम और अधिक से अधिक पेड़ लगाकर कर सकते हैं। हम जितना पेड़ लगाएंगे उतना ही पर्यावरण को लाभ होगा। मनुष्य कुछ देर तक भूखा प्यासा तो रह सकता है, परंतु ऑक्सीजन के बिना नहीं रह सकता। पेड़ हमारे इकोसिस्टम का एक बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है। पेड़ हमारे पर्यावरण में संतुलन बनाए रखने का काम करता है और साथ ही हमें औषधि भी प्रदान करता है। पेड़ लगाओ पेड़ बचाओ केवल एक नारा नहीं है, ये हम सब की एक अहम जिम्मेदारी है जिसे हर एक इंसान व नागरिक को समझना और जानना मानना ज़रूरी है। ये पेड़ ही हैं जो इस पर्यावरण को नियंत्रित करता है। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि और अच्छी जानकारी आपके लिए ला सकूं। धन्यवाद दोस्तों।